3:30 ફરીથી સમાપન સત્ર માટે મળશું.
आज के युग में विदेशी पूंजीकरण की बड़ी बात की जा रही है, पीछे भी बड़ी तेज़ी से की गई थी। कांग्रेस का शासन रहा या अपना शासन रहा, बहुत ज़्यादा विदेशी पूंजी की डिमांड की जा रही है। और इसके मामले में सुब्रमण्यम स्वामी ने इलेक्शन से पहले कहा था कि मॉरिशस से कंपनियां बन रही है और पूंजी आ रही है, जिसका कोई लेन देन नहीं है। एक ही कमरे में सारी कंपनियां हैं जिसके ऊपर ताला लगा हुआ है। अभी भी ऐसा हो रहा है या उनके पीछे वाली कंपनी के लिए भी कुछ किया गया हमारे यहाँ पे?
सवाल क्या है इसमें? तो सूचना है।
मैं पूछ रहा हूँ कि विदेशी पूंजी की इतनी आवश्यकता इंडिया में, भारत में अपने क्यों हो रही है?
क्योंकि अपने देश का शासन जो चलाते हैं उनको लगता है कि ये जरूरी है। ये जरूरी क्यों लगा? आपको मालूम होगा कि जब श्री नरसिंहा राव प्रधानमंत्री बने थे इस देश के, उसके पहले देश का सोना गिरवी रखा गया था और कहते हैं कि राजकोष में इतना भी पैसा नहीं था कि 15 रोज की सरकार चल सके। तो क्या करें, देश का राजनीतिक माहौल ऐसा नहीं था कि नरसिंहा राव जी टेलीविज़न पर आते और देश से कहते कि हम देश के प्रति क्षमा प्रार्थी हैं कि 40 साल जो हमने राज किया उस राज के परिणाम से हमारी हालत अब ऐसी हो गई है दरिद्रता की कि दुनिया का कोई देश हमको उधार देने के लिए तैयार नहीं है और हमारे 40 साल के उत्पादों में ऐसा कोई उत्पाद नहीं है जिसको हम बाहर बेच करके पैसा प्राप्त कर सकें। तो कोई हमको अनुदान देने को तैयार नहीं है, कोई हमको उधार देने को तैयार नहीं है, कोई माल बाहर बेच करके हम पैसा ला नहीं सकते। तो अब हम क्षमा चाहते हैं देश से, और देश ये स्वीकार करे कि जब 15 रोज़ बाद हम पेट्रोल न मंगा सकें, डीजल न मंगा सकें, तो आप पेट्रोल और डीजल की कमी को सह लीजिएगा और हमको कुछ स्वदेशी रास्ता निकालने दीजिएगा। यदि वो ऐसा कहते तो विपक्ष वाले कहते आप हटिए जी, हमें बैठाइए, हम इंतजाम कर देंगे। तो डॉक्टर मनमोहन सिंह ने, डॉक्टर श्री नरसिंहा राव ने डॉक्टर मनमोहन सिंह जो अर्थशास्त्री थे उनको आमंत्रित किया। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, घर में पैसा नहीं है कोई बात नहीं, पैसा बाहर से नहीं मिल सकता तो भी कोई बात नहीं, कोई चीज़ बेचने के लिए नहीं है तो भी कोई बात नहीं, तो मैं कुछ ऐसा करूंगा कि डॉलर्स की वर्षा हो जाएगी और आपका जो कोष है वो भर जाएगा पैसों से। चमत्कार वाला काम था ना, और उन्होंने वो चमत्कार किया। उन्होंने चमत्कार किया। सबसे पहला काम ये किया उन्होंने, वे अर्थशास्त्री थे इसलिए उनको मालूम था कि बाजार में केवल कमोडिटी ही नहीं बिकती, स्वयं बाजार भी बिकते हैं, देश भी बिक जाते हैं, और ये बेचना उनको आता था। इसलिए 1977 में जॉर्ज फर्नांडिस ने जो विदेशी पेय कोका कोला उसको देश से बाहर निकाला था, और इस कारण से बहुत से स्वदेशी पेय पैदा हो गए थे हमारे यहाँ। तो मनमोहन सिंह ने सबसे पहला काम यह किया कि 77 में जिनको बाहर निकाला गया था, 90s में उनको भारत में फिर से आमंत्रित किया और भारत का शीतल पेयों का मार्केट विदेशियों को बेच दिया। और परिणाम यह हुआ कि जो हमारे देश के अपने कोलाज थे, Ajanta, Fanta, Thums Up, 77 और बहुत सारे, वे आज सब कहाँ हैं? ये सब समाप्त हो गए। कौन निगल गया उनको? विदेशी पूंजी। किसने मंगाई थी? डॉक्टर मनमोहन सिंह ने। क्यों मंगाई थी? क्योंकि हमारे देश के कोष में पैसा नहीं था। और तब से जो यह क्रम शुरू हुआ यह आज तक जारी है। और यह जो विश्व अर्थव्यवस्था का पैराडाइम है, इस पैराडाइम में इसे अनिवार्य माना जाता है। और आप यदि जाएंगे अमेरिका में तो आप पाएंगे कि उनके यहाँ तो कोई स्वदेशी उत्पाद है ही नहीं। चीन के उत्पाद हैं, भारत के उत्पाद हैं, एशिया के उत्पाद हैं। उनके पास अपने उत्पाद कौन से हैं? तो उनके पास एटम बम है, उनके पास हथियारों के उत्पाद हैं, हथियार बेचते हैं वो लोग। तो इसलिए विकास का आधार भूमि, जन, उस पर जंगल, नदियां, ये विकास का आधार नहीं है। विकास का आधार पूंजी है, पैसा है। यह मान्यता होने के कारण देश और दुनिया के सभी अर्थशास्त्री विदेशी पूंजी की अनिवार्यता मानते हैं। अभी जिस पैराडाइम में हम जी रहे हैं उसमें वे लोग इसका विकल्प नहीं देखते।
तीन शब्द जो समान दिखने वाले बाह्य रूप से, यूनिटी, यूनिफॉर्मिटी और इंटीग्रिटी, एकता, एकरूपता और एकात्मता, इनका अगर थोड़ा सा भेद सबको समझ में आए तो।
एकात्मता तो सुबह बहुत चर्चा हो गई कि एक ही आत्मतत्व माने अंदर से हम सब एक हैं, उसका एक व्यवहार अलग होता है। यूनिफॉर्मिटी माने बाहर से दिखने वाली एक रूपता, ये अस्वाभाविक है, अप्राकृतिक है, क्योंकि प्रकृति एक ही वृक्ष के दो पत्ते भी एक रूप नहीं बनाती। They are not identical with each other. इसलिए एक रूपता कहना ये अतिशय अवास्तविक, अस्वाभाविक ऐसी कल्पना है। इसलिए यूनिफॉर्मिटी नहीं हो सकती। और यूनिटी, एकता, एकात्मता के बिना एकता नहीं हो सकती। एकता माने एकत्व का भाव होता है कि हम सब एक हैं, तो एकात्मता से एकता का भाव और एकता के भाव के आधार पर एकता का व्यवहार ये अपेक्षित है। यूनिफॉर्मिटी इसमें अस्वाभाविक रूप से ही बीच में आ जाती है, वो एक बाहरी समानता दिखती है। कभी-कभी कोई विशेष अवसर पर इस प्रकार की बाहरी एकरूपता की आवश्यकता पड़ जाती है, जैसे विद्यालयों में गणवेश होते हैं, वो किसी मिलिट्री में गणवेश होते हैं, वो बाहरी एकरूपता कुछ मात्रा में कहीं कहीं पर आवश्यक होती है, परंतु वास्तव में एकात्मता का अधिष्ठान और एकता का व्यवहार और भावना, इस प्रकार की रचना बननी चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। मुझे लगता है आपको ज़्यादा मालूम है मेरे से।
वही अभी मैं कहूँगा कि पहले दो लेक्चर्स में हमने सुना, बहुत बार सुना कि धर्म धर्म ये वर्ड बहुत बार आया। तो संक्षेप में यही कहना चाहूँगा कि Pandit Dindayal Upadhyay ने उसकी बहुत ही अच्छी व्याख्या दी है। उनका जो एकात्म मानववाद पुस्तक है उसमें पेज नंबर 30 पे लास्ट पैराग्राफ में उन्होंने लिखा है कि धर्म यानी वे सनातन नियम जिसपे किसी सत्ता की धारणा की जाए और उन नियमों का पालन करके कोई भी व्यक्ति उन्नति की ओर अपने आप को ले जाए, समाज को ले जाए और राष्ट्र को ले जाए, उसको धर्म कहते हैं। और ये सारे नियम सनातन है और ये नियम परिस्थिति, काल और देश के अनुरूप बदलते रहते हैं। तो हमें अपनी धर्म की परिभाषा जब तक हम बदलेंगे नहीं तब तक एकात्म हम नहीं हो सकते। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि भारत जैसे देश में जहां पे जातिवाद, धर्मवाद पूरी तरह से हमारे मूलभूत में घुस चुका है, गलत तरीके से, गलत नहीं है लेकिन गलत तरीके से घुस चुका है, उसको निकालना होगा। ये एक थी बात। दूसरी बात थी कि मैंने 2007 में एक सेमिनार अटेंड किया था। मेरे सर पुरिया सर यहाँ पे बैठे हैं, उन्होंने ऑर्गेनाइज किया था, शायद उनको याद नहीं होगा, मैं संत का नाम भूल गया हूँ। उन्होंने कहा था कि भारतवर्ष में हमारा जितना भी ज्ञान है, धर्म ज्ञान है, ट्रू नॉलेज, वो सारा विज्ञान पे है, सिर्फ भारतवर्ष में नहीं पूरी दुनिया का। So there is no religion without science and there is no science without religion. अगर उसके बाहर आपको कुछ भी मिलता है तो समझिए या तो आप अज्ञानी है, आपको कुछ खोज करना है उसके ऊपर, या तो आप अंधविश्वास पे जा रहे हैं। दूसरी बात हो गई। तीसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा, जैसे हमने अर्थशास्त्र पे बहुत सारा सुना देखा, एक पर्सनल एक्सपीरियंस कहूँगा। जब मैं जर्मनी में था, <clears throat> मेरे एक दोस्त को राउटर खरीदना था, हम दोनों मार्केट में गए। तो अलग अलग तरीके के राउटर देखे। एक राउटर था, सारे फंक्शंस थे, 20 यूरो उसका प्राइस था, उसने 40 यूरो वाला लिया। मैंने जर्मन में उससे पूछा कि तू 20 यूरो क्यों ज़्यादा पे कर रहा है? तो उसने मुझे इशारा कहा, उसने कहा देख ऊपर देख क्या लिखा है। तो उधर लिखा था मेड इन जर्मनी। उसने कहा ये मेरे देश ने बनाया है, मेरे लोगों ने बनाया है, उसका उत्पादन यहाँ हुआ है, चाइना में नहीं हुआ है, किसी और देश में नहीं हुआ है, इसीलिए मैं इसके 20 यूरो ज़्यादा खर्चूंगा। मैंने बोला फिर तेरी पॉकेट मनी से जाएगा? वो बोला वो मैं मैनेज कर लूंगा, मैं 2 पार्टी कम कर लूंगा।
बहुत अच्छा,
तो ये हमें सीखना है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग हो गए 80% 90% जो आईफोन के पीछे, सैमसंग के पीछे भागते दौड़ते हैं। तीसरा, चौथा, सॉरी my mistake, एक हाँ संस्कृति के बारे में कहा गया था, यूरोपियन संस्कृति, वहाँ की थिंकिंग, यहाँ की थिंकिंग।
ये चौथा हो जाए।
तो दूसरा एक रियल एक्सपीरियंस था, मैं लंदन में था, मेरे साथ जो काम कर रही थी बूढ़ी औरत, बहुत ही जैसे माँ जैसे ख्याल रखती है ऐसे मेरा ख्याल रखती थी। लेकिन एक बार उन्होंने कहा कि ये देखो दूसरे डिपार्टमेंट में जॉन जो काम कर रहा है वो अपने माता पिता के साथ रहता है। मैंने बोला व्हाट्स रॉन्ग इन it, गलत क्या है उसमें? वो बोला वो 40 साल का हो गया, माता पिता के साथ रहता है। मैंने गलत क्या है? फिर वो बोली हाँ तू इंडियन है ना, तुम्हारी संस्कृति में तुम्हारे कल्चर में it's normal. अब उस वक्त मेरे पास ऐसी कोई चीज़ नहीं थी कि मैं उसको समझा सकूं कि ये जो संस्कृति है वो सनातन है, कि हम जो फॉलो करते हैं वो अगर आप फॉलो करोगे तो भी खुश हो जाओगे। फिर 2-3 महीने बाद फेसबुक पे मुझे एक ऐसी पिक्चर आई जो उसके सवाल का जवाब था, मैंने उनको दिखाई। पिक्चर ऐसी थी कि एक छोटा बच्चा था, छोटा
इतनी
थोड़ा
बच्चा,
भाई, लिबर्टी मत लीजिए।
हाँ थोड़े हो गया 30 सेकेंड।
थोड़ा हाँ, संक्षिप्त कीजिए।
छोटे बच्चा जब खेल के आता है तो उसके पैर धोती है माँ, और दूसरा पिक्चर उसी के नीचे था, जब माँ बूढ़ी हो जाती है, 80 साल की होती है, उसके पैर वो बच्चा धोता है। मैंने वो बताया उसको, उसका नाम आइलिन था। मैंने बोला ये हमारी संस्कृति है and that is why we live with our parents. Literally उसकी आंख में आंसू आ गए थे, क्योंकि वो बूढ़ा आश्रम में रहती थी, उसके बेटों ने उसको निकाल दिया था।
ठीक ठीक, धन्यवाद। आगे।
हेलो, गांधी जी का जो विकेंद्रीकरण की बात है और Deendayal जी का विकेंद्रीकरण की जो बात है, इसमें फ़र्क क्या है बेसिकली?
ठीक, फिर से कहिए, कौन कौन सा फर्क है Deendayal जी का और?
जो क्या गांधी जी और Deendayal जी जो बात करते हैं
ठीक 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 ठीक, हाँ हाँ, कोई फर्क नहीं है।
हिंदी स्वराज में।
जितने भारतीय चिंतक हैं भिन्न भिन्न शब्दों में भिन्न भिन्न प्राथमिकताओं से बात करते हैं, पर यह सब बात विकेंद्रीकरण की ही करते हैं। चाहे महात्मा गांधी हो, चाहे Deendayal जी हो, चाहे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो, चाहे चौधरी चरण सिंह हो। ये नाम क्यों लिए मैंने? ये नाम मैंने इसलिए लिए कि यह आज़ादी के बाद में भारत की राजनीति के महत्वपूर्ण लोग हैं। ये सब महत्वपूर्ण होने के बावजूद कुछ कर तो नहीं पाए। क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि वे ये जो आज का वेस्टर्न पैराडाइम है, उस वेस्टर्न पैराडाइम के समर्थक नहीं थे, खिलाफ थे। पर उनको इसी पैराडाइम में काम करना था, इसी में काम करना था। तो इसमें यदि काम करना आपको, इसमें यदि काम करना है आपको, तो दिल्ली में बैठ करके सारे देश का बजट बनाना पड़ेगा। कौन से गांव में सड़क कहाँ बने, कुआं कहाँ बने, कि वहीं बनाना पड़ेगा। ये सिस्टम सेंट्रलाइज्ड है, इसलिए उसमें कोई इंडिविजुअल आकर के डिसेंट्रलाइज कर देगा, ये मुश्किल है। इसलिए अभी तो स्थिति ऐसी है कि सेंट्रली ऐसी योजना बने जो डिसेंट्रलाइज को मानने वाली हो। वास्तव में जितने महापुरुष हुए भारत के, वो सब इसमें एक मत है।
वर्तमान समय में जो भी समस्याएं हैं उनको देख के लगता है कि जो शिक्षण पद्धति है उसका भारतीयकरण हो जाएगा तो ये सारे सॉल्यूशन हमें जल्दी मिलेंगे। तो वो कब होगा या फिर हम क्या करें, कैसे करें जिससे वो जल्दी हो?
इसी से आधारित सवाल है। हमने बताया था कि पुनरुत्थान ट्रस्ट एक ऐसी पद्धति विकसित की है और उसके ऊपर प्रयोग चल रहा है शैक्षणिक क्षेत्र में। तो मुझे सवाल ये है कि ये प्रयोग हम कब तक प्रायोगिक स्तर पर रखने वाले हैं और इसका आगे का इम्प्लीमेंटेशन कब करने वाले हैं? और दूसरा कि अगर हम में से कोई इस पर प्रयोग करना चाहता है तो हम उसके लिए किस प्रकार की मदद दे सकते हैं?
विपरीत प्रकार की शिक्षा में और विपरीत दिशा में इतना दूर तक निकल गए हैं और इतने व्यापक रूप से उसमें फंस गए हैं कि एकदम से इसमें कुछ होने वाला नहीं है। इसलिए आज के आज कुछ होगा यह संभव नहीं है। एक दीर्घकालीन निरंतर रूप से कुछ योजना बनाकर साहसिक लोगों ने प्रयोग करने की आवश्यकता है। जैसा माननीय अनिरुद्ध जी ने बताया था, पुनरुत्थान विद्यापीठ इसका एक प्रयोग केंद्र है और ekatma manav darshan के आधार पर प्राथमिक शिक्षा के, आज जिसको पूर्व प्राथमिक कहते हैं उसके, उससे भी पूर्व परिवार में जो गर्भ संस्कार और संगोपन होता है वहाँ तक, माने एक 15 वर्ष 14 वर्ष की आयु तक के पाठ्यक्रम तो बनाए हैं, उसके लिए पुस्तकें भी बनाई हैं, परंतु गुजरात के 7 विद्यालयों में ही इसका प्रयोग हो रहा है। आपका सूरत उसमें एक है। आप उसको देखना चाहते हैं तो उस विद्यालय के लोग भी यहाँ उपस्थित हैं। परंतु यह जैसे अदिति ने बताया, ये केवल प्रयोग है, हम इसको व्यापक बनाना नहीं चाहते हैं, क्योंकि पर्यायी पाठ्यक्रम तैयार करने पड़ेंगे, पर्यायी पुस्तकें तैयार करनी पड़ेंगी, इसके लिए अध्ययन करना पड़ेगा। भारतीय अर्थशास्त्र होना चाहिए, इसकी चाह रखना, इच्छा रखना ये एक बात है, और प्राथमिक विद्यालय से लेकर महाविद्यालय तक इस अर्थशास्त्र को पढ़ाने की योजना करना ये दूसरी बात है। इसलिए अध्ययन, अनुसंधान, पाठ्यक्रम निर्माण करना, उसके लिए पुस्तकें निर्माण करना और वो पढ़ाने वाले शिक्षक अध्यापक भी अपने पास होना, इसके लिए निरंतर रूप से कुछ न कुछ प्रयास करने पड़ेंगे। पुनरुत्थान विद्यापीठ ने इसकी निरंतर काम करने की योजना भी बनाई है। यह योजना 60 वर्षों की है। मैं उस योजना के विस्तार में तो नहीं जाऊंगी। 60 वर्षों में 50 वर्ष के बाद इस प्रकार के विद्यालय व्यापक रूप में चल सकते हैं। आज हमारे जो शैक्षिक संगठन है, कम से कम उनमें तो यही चलेगा। हमने भी उसको समग्र विकास ही नाम दिया है और शेष विद्यालयों में भी इसी प्रकार का चलेगा। केवल मेरा कहना है दीर्घकालीन योजना और व्यापकता का संदर्भ और मूलगत अपने बेसिक्स का अधिष्ठान, ये तीन बातें लेकर ये प्रयोग चल रहा है। अभी के अभी जिसको इसमें कुछ चाहिए या जुड़ना है वो अध्ययन की प्रक्रिया में शामिल हो जाए। जो भी जिसको जितना चाहिए उतना लेकर अपने अपने हिसाब से उसको लागू करे। पुनरुत्थान विद्यापीठ उसको ओन नहीं करेगा, क्योंकि अभी विद्यालय चलाना ये उद्देश्य नहीं है। सभी विद्यालय इसी धरती पर चल सके इसके लिए अनुकूल परिस्थिति निर्माण करना ये प्राथमिक आवश्यकता है। नहीं तो अच्छा विद्यालय तो देश के किसी कोने में एक बहुत अच्छे से अच्छा चल ही सकता है। आज असंख्य प्रयास ऐसे हो ही रहे हैं। असंख्य प्रयास होने के बावजूद देश की मुख्य धारा तो अभी मैकॉले पर ही चल रही है। और अभी पैराडिम की बात की, वो पैराडिम तो वही का वही है। और हम सब लोग राष्ट्र, देश भक्त लोग, राष्ट्र के प्रति समर्पित लोग इसी व्यवस्था में अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते ही हैं। एक भी हम साहस नहीं कर सकते कि इसके बाहर आकर हम कोई स्वतंत्र व्यवस्था में पढ़ाएं। इसलिए इस पैराडिम से बाहर आकर अनुकूलता निर्माण करके जहां भी चलेंगे वे विद्यालय ekatma manav darshan के आधार पर चलेंगे। इसकी योजना तो दीर्घ अवधि की ही हो सकती है। इसलिए प्रयोग देखिए, अध्ययन शुरू करिए, अध्ययन अनुसंधान की प्रक्रिया में जुड़िए और जहाँ जहाँ आपको लगता है वहाँ वहाँ अपने हिसाब से उसका प्रयोग करिए। इतना ही निवेदन है।
मानव संसाधन विकास मंत्रालय दिया गया है केंद्र सरकार द्वारा, क्या यह नाम उचित है?
मानव संसाधन है तो मानव संसाधन करके ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट भी तो चलता ही है और सारा मैनेज ही कर रहे हैं हम सब लोग एक दूसरे को, और जिसको जिसको हो सके उसको मैनेज कर लेने में तो होशियारी समझते हैं। तो स्थिति ऐसी है, उचित नहीं है।
तो खास प्रश्न तो ये है कि हम ना तो शिक्षण विकास के तीन स्तंभ हैं, एक शिक्षण है, एक संस्कृति है और एक स्वास्थ्य है। तो मुझे तो ऐसा लगता है हम तीनों में कहीं भी नहीं खड़े। तो एक तो यह है कि भी अपना विकास का मॉडल क्या होना चाहिए, नंबर एक। और शिक्षण में जब हम बात करते हैं तो मुझे याद आता है कि गुजराती में एक कहावत, જેને આવડે છે તે શીખવતા નથી અને જે શીખવે છે તેને આવડતું નથી। तो इसका क्या इलाज होगा जी? इसके बिना तो पॉसिबल है नहीं। और दूसरी बात जो लास्ट में कहूँगा, <clears throat> एक ईस्ट इंडिया कंपनी 200 साल गुलाम करके चली गई। हाँ, वो कहावत है कुछ कि भाई बर्बाद गुलिस्ता करने को जब एक ही उल्लू काफ़ी है, हर डाल पे उल्लू बैठेगा, बर्बाद गुलिस्ता क्या हो।
प्रश्न छोटे रूप में पूछिए।
तो सर प्रश्न बिल्कुल छोटा है, ये है कि हमारा विकास का मॉडल क्या होना चाहिए। <laughs>
विकास करना चाहते हैं। आपको मालूम है विकास किया नहीं जाता है, विकास तो होता है। पौधे का विकास होता है, कोई करता है क्या? होता है। इसलिए आपने जो कहा वही मॉडल चाहिए, शिक्षा, संस्कृति और स्वास्थ्य। जिस मॉडल के ये तीनों हिस्से हों, इस खाद पानी से जो आपके बीज में है वो ठीक से उगेगा। विवेकानंद जी ने कहा है ना कि वह पूर्णता जो मनुष्य में पहले से विद्यमान है उसको प्रकट करने का माध्यम है शिक्षा। उसके लिए जो अभिताई ने कहा वह काम करना शुरू करना चाहिए, यानी अध्ययन, अनुसंधान और प्रयोग।
छोटा अंगू ऐसी कौन सी कौन सी और प्रकल्प चल रहे हैं, उसका अगर माहिती मिले तो।
राष्ट्रीय शिक्षा देनी है, ऐसी असंख्य संस्थाएं देश भर में चलती है, संगठन चलते हैं, संघ के नहीं है ऐसे संगठन और संस्थाएं भी चलती हैं, बहुत सारी चलती हैं। उनमें एक समान सूत्रता लाने की आवश्यकता है। वो कम ज़्यादा मात्रा में स्पष्ट आवश्यकता देखकर नहीं चलती है, उनको स्पष्ट अधिष्ठान पर खड़ा करना चाहिए। तो इस प्रकार का प्रयास करने से वो हो सकता है। इसलिए संस्थाएं तो असंख्य चलती हैं, अपने अपने तरीके से लोग बहुत कर रहे हैं, तभी तो ये सारा अभी भी टिका है। नहीं तो जो हम कर रहे हैं अधिकृत पैराडिम लेकर, वो तो विनाश की ओर जा रहे हैं। उसमें से पकड़कर किसको किसने रखा है, बचाकर किसने रखा है, ये सारे प्रयोग चल रहे हैं, प्रयास चल रहे, उन्हीं ने रखा है। परंतु जैसा माननीय अनिरुद्ध जी ने बेसिक्स कहा था, फंडामेंटल कहा था और शुद्ध कहा था, शुद्ध भारतीय, इसका भी हमको प्रयास करना चाहिए। सब मिला जुला कर देने से वो फटे हुए दूध में कितना भी आप अच्छे से अच्छी गाय का दूध डालो तो भी वो फट ही जाता है, ऐसी भी स्थिति है। इसलिए आवश्यकता कौन कौन अच्छा प्रयास कर रहा है ये जानने की नहीं है, आवश्यकता सही क्या है उसमें लगकर निरंतरता से करने की है। आप अगर विद्या भारती के छोटे से या बड़े से अंश हैं तो अध्ययन शुरू करो, अनुसंधान शुरू करो और आप जहाँ हैं वहाँ प्रयोग शुरू करो और दुनिया क्या करती है भूल जाओ।
को लेकर है।
मैं विज्ञान का विद्यार्थी हूँ और मेरा अपना शौक आर्थिक क्षेत्र से हो, सामाजिक क्षेत्र से हो या विज्ञान क्षेत्र से हो, उसमें कार्यरत जो संशोधक है, जो संशोधन का कार्य करते हैं, उनसे मिलने का होता है और उनके साथ उठते बैठते काफ़ी चर्चाएं होती है और उसमें मैं कुछ प्रश्न उन्हें स्वाभाविक पूछता हूँ कि भाई आपका जो ये विषय है तो उसका प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि प्रॉब्लम को लेकर ही हर कार्य रिसर्च में प्रारंभित होता है। तो वे प्रॉब्लम कहते हैं। फिर मैं कहता हूँ इस प्रॉब्लम को लेकर आप कितने साल काम किए हैं, तो कुछ कहते हैं 3 साल करते हैं, 4 साल कहते हैं, कोई 5 साल, कोई 7 साल कहता है। फिर क्या हुआ, फिर कहते हैं हमें डिग्री मिल गई, यानी PhD की। अब फिर मैं कहता हूँ तो सॉल्यूशन क्या आया, तो वे कहते हैं सॉल्यूशन तो नहीं आया, पर जो एक प्रॉब्लम था उसमें से और 3 प्रॉब्लम हमने खड़े किए हैं जिससे कि और 3 विद्यार्थी को हम जोड़ सकें। तो इस तरह के एक अननोइंगली हुआ जो सर्वे है उसमें एक बात ऐसी स्पष्ट हुई कि जिस व्यवस्था में हम पिछले 65 साल से ऑफिशियली हैं, उस व्यवस्था का जो फंडामेंटल है वह तो स्पष्ट है कि भाई अव्यवस्था खड़ी करने वाली यह सुचारू व्यवस्था है, जो इसमें ज़्यादा प्रदान कर पाएगा वह इंटेलेक्चुअल है।
कृपया प्रश्न जल्दी।
हाँ, ये प्रश्न पर ही है। तो मुझे ये बताइए कि यहाँ फंडामेंटल्स पर कैसे आया जाए।
ऐसी है कि हम पश्चिम का अंधानुकरण करते करते हमारा जो स्वयं का है उसको भूल गए हैं। दो चार उदाहरण देता हूँ, फिर फंडामेंटल्स मुझे जो कहने हैं वो शायद आपको मैं बता सकूँगा। एक बात ऐसी है कि उपभोग ही जीवन का एक प्रमुख अंग बन गया है, ये वास्तविकता है। उसका मैंने उल्लेख किया था, लेकिन महेश जी के भाषण में स्पष्टीकरण भी अच्छा आया है। हमारा फंडामेंटल ऐसा है कि उपभोग आवश्यक ही हो जितना उतना ही करे, अन्यथा तेन त्यक्तेन भुंजीथा। त्याग, क्योंकि बाकी समाज की भी आवश्यकता है, हम समाज में रहते हैं तो हम अकेले नहीं रहते। ये एक उदाहरण मैंने कहा। दूसरा उदाहरण मैंने कहा कि विवाह संस्थाओं में आने वाले सारे परिवर्तन जो है, तो हमारे यहाँ विवाह कोई एक करार नहीं है, कोई एक कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, वो एक स्वाभाविक है। पश्चिम में इस प्रकार का होता नहीं है। आजकल उस प्रकार के सारे विषय भारतीय समाज में भी होने लगे हैं। मैं उदाहरण नहीं दिया, लेकिन अब उदाहरण देता हूँ। सरोगसी मदर, ये एक बहुत ही जलद गति से चलने वाला विषय है, हमने कभी देखा नहीं था। मैंने 2-4 शहरों में बड़े बड़े बोर्ड्स डॉक्टर्स के हॉस्पिटल्स के बाहर देखे। मैं क्षमा करके, लेकिन सारे मैच्योर्ड लोग हैं, फर्टिलिटी के सारे बीज होते हुए भी सरोगसी मदर का आधार लिया जाता है। सरोगसी मदर में कमर्शियल सरोगसी होती है। ठीक है कि आज वो 1% भी नहीं है, उससे कम है, लेकिन ये जो सारी बातें स्त्रीत्व को अपमानित करने की चल रही है, उन बातों को ठीक तरह से विरोध करके जो हमारा है वो बताना ये आवश्यक है। स्त्रीत्व की मर्यादा का विषय है उसमें। तीसरा विषय है भाषा के बारे में। प्राथमिक शिक्षा तक तो मातृभाषा में ही शिक्षा करें, विचार की प्रक्रिया मातृभाषा में ही चलती है, ये ईश्वर दत्त है। विचार की प्रक्रिया मातृभाषा में चलना ये उस घर के वातावरण का विषय है। ये मेरा फंडामेंटल्स का अर्थ है। और फंडामेंटल्स का मतलब ऐसा है कि जिससे अपनापन है, I am close to that, I am a part of that, ये जो प्रकार आता है उसकी तरफ जाने की आवश्यकता एक तो आज की परिस्थिति में है या चेतावनी देने के लिए है, दोनों।
कि नरसिंहा राव जी टेलीविज़न पर आते और देश से कहते कि हम देश के प्रति क्षमा प्रार्थी हैं कि 40 साल जो हमने राज किया उस राज के परिणाम से हमारी हालत अब ऐसी हो गई है दरिद्रता की कि दुनिया का कोई देश हमको उधार देने के लिए तैयार नहीं है और हमारे 40 साल के उत्पादों में ऐसा कोई उत्पाद नहीं है जिसको हम बाहर बेच करके पैसा प्राप्त कर सकें। तो कोई हमको अनुदान देने को तैयार नहीं है, कोई हमको उधार देने को तैयार नहीं है, कोई माल बाहर बेच करके हम पैसा ला नहीं सकते। तो अब हम क्षमा चाहते हैं देश से और देश ये स्वीकार करे हो जाएगी और आपका जो कोष है वो भर जाएगा पैसों से। चमत्कार वाला काम था ना, और उन्होंने वो चमत्कार किया। उन्होंने चमत्कार किया। सबसे पहला काम ये किया उन्होंने, वे अर्थशास्त्री थे इसलिए उनको मालूम था कि बाजार में केवल कमोडिटी ही नहीं बिकती, स्वयं बाजार भी बिकते हैं।
देश भी बिक जाते हैं और ये बेचना उनको आता था। इसलिए 1977 में जॉर्ज फर्नांडिस ने जो विदेशी पेय कोका कोला, उसको देश से बाहर निकाल कि जब 15 रोज़ बाद हम पेट्रोल न मंगा सकें, डीजल न मंगा सकें, तो आप पेट्रोल और डीजल की कमी को सह लीजिएगा और हमको कुछ स्वदेशी रास्ता निकालने दीजिएगा। यदि वो ऐसा कहते तो विपक्ष वाले कहते आप हटिए जी, हमें बैठाइए, हम इंतजाम कर देंगे। तो डॉक्टर मनमोहन सिंह ने, डॉक्टर श्री नरसिंहा राव ने डॉक्टर मनमोहन सिंह जो अर्थशास्त्री थे उनको आमंत्रित किया। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, घर में पैसा नहीं है कोई बात नहीं, पैसा बाहर से नहीं मिल सकता तो भी कोई बात नहीं, कोई चीज़ बेचने के लिए नहीं है तो भी कोई बात नहीं, तो मैं कुछ ऐसा करूंगा कि डॉलर्स की वर्षा हो।
3:30 ફરીથી સમાપન સત્ર માટે મળશું.
आज के युग में विदेशी पूंजीकरण की बड़ी बात की जा रही है, पीछे भी बड़ी तेज़ी से की गई थी। कांग्रेस का शासन रहा या अपना शासन रहा, बहुत ज़्यादा विदेशी पूंजी की डिमांड की जा रही है। और इसके मामले में सुब्रमण्यम स्वामी ने इलेक्शन से पहले कहा था कि मॉरिशस से कंपनियां बन रही है और पूंजी आ रही है, जिसका कोई लेन देन नहीं है। एक ही कमरे में सारी कंपनियां हैं जिसके ऊपर ताला लगा हुआ है। अभी भी ऐसा हो रहा है या उनके पीछे वाली कंपनी के लिए भी कुछ किया गया हमारे यहाँ पे?
सवाल क्या है इसमें? तो सूचना है,
मैं पूछ रहा हूँ कि विदेशी पूंजी की इतनी आवश्यकता इंडिया में, भारत में अपने क्यों हो रही है?
क्योंकि अपने देश का शासन जो चलाते हैं उनको लगता है कि ये जरूरी है। ये जरूरी क्यों लगा? आपको मालूम होगा कि जब श्री नरसिंहा राव प्रधानमंत्री बने थे इस देश के, उसके पहले देश का सोना गिरवी रखा गया था और कहते हैं कि राजकोष में इतना भी पैसा नहीं था कि 15 रोज की सरकार चल सके। तो क्या करें, देश का राजनीतिक माहौल ऐसा नहीं था।